नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ वीक से यहाँ पर Dhanlaxmi Bank के बारे में काफी चर्चा हो रही है news में। इनफैक्ट आप यहाँ पर देख सकते हो bank employees union seeks RBI intervention in Dhanlaxmi Bank affairs. तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि आखिरकार ये प्रॉब्लम क्या चल रहा है, यहाँ पर जो बैंक एम्प्लॉयज के यूनियन है उनकी क्या डिमांड आ रही है, आरबीआई की इंटरवेंशन क्यों मांगी जा रही है इस बैंक के अंदर, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्स है, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो ये news में क्यों है, पहले बताओ, हमें ये समझना है कि news में आया क्यों। तो हुआ क्या है कि जो all India bank employees union है उन्होंने आरबीआई गवर्नर को चिट्ठी लिखी है, लेटर लिखा है, और उस लेटर में यह बोला गया है कि इससे पहले ये जो आपका बैंक है, केरला बेस्ड Dhanlaxmi Bank है, वो यहां पर प्रॉब्लम में चला जाए उसके पहले ही आप इसके अंदर इंटरवीन करिए, हस्तक्षेप करिए इसके अंदर, ताकि इस बैंक को किसी प्रकार से बचाया जा सके। तो ऐसा यहां पर लेटर लिखा है और उसके बाद से काफी ज्यादा इसमें चर्चा होने लगी है। तो इसके बारे में मैं और बताऊंगा आपको, लेकिन इसके थोड़े से पास्ट के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं तो एक आइडिया आपको मिल जाएगा। तो देखिए, ये जो बैंक है ये एक छोटा साइज का प्राइवेट बैंक है, आपको ध्यान रखना है। इसका हेडक्वार्टर आपको केरला के थ्रिसूर में देखने को मिलेगा और इसको फाउंड किया गया था करीब 93 इयर्स पहले इन the year 1927, ये आप ध्यान रखिएगा। अब हम आते हैं कि लेटेस्ट 2008 से लेकर 12 के बीच में ऐसा लग रहा था कि शायद ये बैंक क्लोज हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे प्रॉब्लम से ये उस समय गुजर रहा था इन चार सालों में। इनफैक्ट इसका परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा खराब हो गया था, जिसकी वजह से बहुत सारे लॉसेस देखने को मिल रहे थे। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि ये जो लेटर लिखा गया है बैंक एम्प्लॉइज यूनियन के द्वारा, उनके जो जनरल सेक्रेटरी हैं सी एच वेंकटचलम, उन्होंने यहां पर आरबीआई गवर्नर को इस लेटर में इसी के बारे में एक तरह से जिक्र किया है कि उस समय क्या हुआ था 2008 से 12 के बीच में बेसिकली यहां पर बैंक को मॉडर्नाइज करने के नाम पर जो टॉप मैनेजमेंट है उन्होंने बहुत सारी गलतियां की थी, ठीक है, बहुत सारे मिस्टेक किए थे, जिसकी वजह से आप देखोगे उस पर्टिकुलर पीरियड में 850 करोड़ से भी ज्यादा के लॉसेस देखने को मिला था। तो फाइनली 2012 के बाद आरबीआई ने इंटरवीन किया था उस समय और टॉप मैनेजमेंट को यहां पर चेंज किया गया, जो कैपिटल बेस है बैंक का उसको थोड़ा सा स्ट्रेंथन करने की कोशिश की गई। जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, हाँ इसके बारे में ध्यान रखना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स यहां पर काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, मैं आपको आगे बताऊंगा क्योंकि सारा जो मुद्दा है कहीं ना कहीं इसको भी लेकर चल रहा है। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मतलब सिंपली क्या होता है कि किसी भी कंपनी को, बैंक को उसको चलाने के लिए यहाँ पर कौन होता है, एक बोर्ड होता है, उसको ये पूरा चलाता है। तो इसको ध्यान रखना है आपको, जो इंपॉर्टेंट डिसीजंस होते हैं ना किसी भी कंपनी के, बैंक के, तो वो बोर्ड के द्वारा लिए जाते हैं। और बोर्ड के अंदर जो मेंबर्स होते हैं, डायरेक्टर्स होते हैं, वो कौन अपॉइंट करता है, ऑब्वियस सी बात है उस कंपनी का या फिर बैंक के शेयर होल्डर्स होंगे, वो वोटिंग राइट के हिसाब से उसको अपॉइंट करते हैं। ऑल्दो उसके अंदर आपको कुछ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स देखने को मिलेंगे और आरबीआई को यहां पर क्लियरेंस देनी होती है, कई सारी चीजें होती हैं, लेकिन अल्टीमेटली आपको ध्यान रखना है कि उस समय यहां पर आरबीआई ने क्या किया कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में एक तरह से रेप्यूटेड लोगों को लाया गया, तब जाकर किसी प्रकार से जो बैंक है उसको टर्न अराउंड किया गया और फाइनली यहां पर उसको प्रॉफिटेबल में लाया गया। और इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो ये जो आपका पिछला साल वाला वित्तीय वर्ष गया है 2019-20 का, इसमें यहां पर अभी तक के इतिहास में, ये जो बैंक का इतिहास है उसमें सबसे ज्यादा प्रॉफिट हुआ था, that is 65 crore का इनको प्रॉफिट देखने को मिला था। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है, तो यहां पर जो जनरल सेक्रेटरी हैं वेंकटाचलम, उन्होंने यहां पर बताया है कि इस साल के शुरुआत में जो टॉप मैनेजमेंट है इस बैंक का, उन्होंने यहां पर कई सारे चेंजेस किए हैं बेसिकली, और इन सारे चेंजेस की वजह से जो बैंक के एम्प्लॉयज जो यूनियन है उनको ऐसा लगता है कि उनको उनको ऐसा ऑब्जर्व होता है कि वापस से जो बैंक है वो गलत दिशा में जा रहा है। और इसके लिए यहाँ पर बैंक जो अपना उसने पिछले कुछ सालों में 2012 के बाद जिस तरह से उसने अपना गेन हासिल किया था उसको कंसोलिडेट करने के बजाय यहाँ पर जो बैंक का बिजनेस प्रोफाइल है उसको चेंज करने की कोशिश की जा रही है, जिसकी वजह से उनको लगता है कि शायद ये बैंक जो है वो गलत दिशा में चला जाएगा, लॉस में चला जाएगा और अल्टीमेटली यहां पर जो एम्प्लॉयज हैं उन लोगों को यहां पर निकाला जा सकता है, उनको यहां पर हटाया जा सकता है। तो ये खतरा है बेसिकली बैंक एम्प्लॉयज के द्वारा जो उन्होंने यहां पर बताया है। इस लेटर में जो आरबीआई को, आरबीआई गवर्नर को लेटर लिखा गया है उसमें एक और चीज का जिक्र किया गया। उसमें बताया गया कि पहले कुछ समय पहले क्या हुआ था कि बैंक ने नॉर्दर्न इंडिया में, क्योंकि आपको ध्यान रखिएगा ये साउथ इंडिया को ज्यादा कवर करता है ये बैंक, लेकिन इस बैंक ने पहले मिस्टेक क्या किया था कुछ समय पहले कि उन्होंने नॉर्दर्न इंडिया में भी अपने ब्रांचेस को ओपन करना स्टार्ट कर दिया था, लेकिन नॉर्दर्न इंडिया में इनके पास उतना अच्छे से कंट्रोल नहीं था, सुपरविजन नहीं था, जिसकी वजह से बहुत सारे ब्रांचेस को यहां पर डिसाइड किया गया कि अब हम हम इसको बंद कर देंगे, मतलब वो प्रॉब्लम से गुजर गया। तो कहीं ना कहीं बैंक को समझ में आ गया कि हम हमारा जो काम है वो नॉर्दर्न इंडिया में अभी के लिए अच्छे से नहीं हो सकता क्योंकि हमारे पास प्रॉपर कंट्रोल नहीं है इसको अच्छे से चलाने के लिए। लेकिन अब इस लेटर में ये बैंक एम्प्लॉयज के द्वारा बोला गया है, लेटर में लिखा गया है कि वापस से जो बैंक है वो यहां पर अटेम्प्ट कर रहा है कि नॉर्दर्न इंडिया में फिर से कई सारे ब्रांचेस खोले जाएं। ऑल्दो यहां पर अभी भी बैंक के पास प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है उसको चलाने के लिए, ऑलरेडी जो बैंक का कॉस्ट टू इनकम रेशियो है वो ऑलरेडी काफी ज्यादा हाई है, मतलब जितना इनकम होता है उसके मुकाबले जो कॉस्ट लगता है तो कॉस्ट काफी ज्यादा हाई है। उसके बावजूद भी जो बैंक है वो कहीं ना कहीं एक तरह से गलत दिशा में जा रहा है और इसे इससे हमें लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो बैंक है उसको लॉस हो सकता है। और इसीलिए उन्होंने बोला है कि लेटर में कि यहां पर सेंट्रल बैंक को इंटरवीन करना चाहिए कि जिस तरह के स्टेप्स लिए जा रहे हैं बैंकों के द्वारा अदरवाइज नहीं इंटरवीन किया गया तो ये प्रॉब्लम में आ सकता है। इनफैक्ट यहाँ पर उनके द्वारा बोला गया कि पिछले कुछ समय से हमने धीरे धीरे जो कस्टमर्स हैं बैंक के और जो लोग हैं उनके अंदर कॉन्फिडेंस हासिल किया है, और वापस से अगर ये दिक्कत देखने को मिलेगी तो ये जो कॉन्फिडेंस है वो वापस से बहुत तेजी से नीचे आ सकता है। Let me tell you, जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आप जस्ट यस बैंक का आप एग्जांपल देख के देखिए, ऑल्दो यहाँ पर यस बैंक को किसी प्रकार से चलाया जा रहा है, लेकिन आप में से कितने लोग होंगे कि वापस से जो यस बैंक के अंदर जाकर आप अपना पैसा डिपॉजिट करोगे, क्योंकि अभी आपके अंदर कॉन्फिडेंस शायद नहीं है। धीरे धीरे हो सकता है कि पांच साल सात साल के बाद जब ये कॉन्फिडेंस आ जाएगा, यस बैंक वापस से सही से स्मूथली रन करने लगेगा, तो यहां पर लोगों का कॉन्फिडेंस आ सकता है। तो यही दिक्कत होती है कि यहां पर उनके द्वारा बोला जा रहा है कि कॉन्फिडेंस वापस से ना चला जाए कस्टमर्स का, अदरवाइज लोग विड्रॉ करना स्टार्ट कर देंगे। तो अब हम आते हैं दोस्तों कि यहां पर प्रॉब्लम क्या है, बेसिकली यहां पर डिमांड क्या कर रहे हैं वो देखिए। इसका रूट प्रॉब्लम आप देखोगे ना तो मेन प्रॉब्लम इसमें यह है कि ये जो आपका धनलक्ष्मी बैंक है ये प्राइवेट एक बैंक है, लेकिन इसके अंदर आपको कोई प्रमोटर देखने को नहीं मिलेगा। प्रमोटर क्या होता है कि एक सही दिशा में चीजों को ले जा सकता है, जैसे कि रिलायंस हो गया। रिलायंस का अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो 47-48% जो है उन उसमें आपको प्रमोटर्स दिखेंगे। जो मुकेश अंबानी है उन, उन्होंने अपने पास शेयर्स रख रखे हैं, ओरिजिनल जो यहाँ पर बिजनेस को जिन्होंने ओपन किया था, तो वो एक सही दिशा में ले जा सकते हैं। लेकिन आप नीचे देखिए यहाँ पर dhanlaxmi Bank का यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न मैं आपको दिखा रहा हूं, प्रमोटर्स आपको जीरो मिलेंगे, कोई भी प्रमोटर इसके अंदर नहीं बचा है। और जो मैक्सिमम शेयर्स हैं वो जनरल पब्लिक के पास है, और यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट शेयर होल्डर्स हैं जिन्होंने शेयर्स खरीद रखे हैं और वही उसको चलाते हैं। मैंने आपको क्या बताया था स्टार्टिंग में, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होता है जो इस पूरे बैंक को चलाते हैं, तो कौन अपॉइंट करेगा बोर्ड, उस पर्टिकुलर बोर्ड के अंदर अपने ही लोग अपॉइंट करेंगे, जिनके पास ज्यादा शेयर्स होगा वो अपना यहां पर ज्यादा चीजें दिखाकर वो उनको अपॉइंट कर देंगे और उसी हिसाब से ये पूरा बैंक रन किया जाएगा। इनफैक्ट यहां पर रिसेंटली क्या हुआ था कि फरवरी के महीने में आरबीआई ने एक सुनील गुरबख्शनी का यहां पर अपॉइंटमेंट अप्रूव कर दिया था तीन साल के लिए। लेकिन रिसेंटली यहां पर क्या हुआ है कि जो बोर्ड है उन्होंने जो शेयर होल्डर्स हैं बेसिकली जो डिसाइड करते हैं अल्टीमेटली, शेयर होल्डर्स ने क्या किया है, इस पर्टिकुलर अपॉइंटमेंट को रद्द कर दिया, हटा दिया। इवन तो मैं आपको बता दूं आरबीआई ने तीन साल के लिए अपॉइंट किया था, लेकिन उसके बावजूद भी इन्होंने इन्होंने इसको हटा दिया है। तो यहां पर अगर मैं बात करूं कि टॉप शेयर होल्डर्स कौन है इस समय बैंक के, आप देख सकते हो एक है आपका यूसुफ अली, बेसिकली इनके पास फाइव परसेंट स्टेक है। अगर आपने लुलु मॉल सुना होगा, स्पेशली दुबई हो गया, कोची हो गया, यहां पर आपको देखने को मिलेंगे, तो उनके पास फाइव परसेंट स्टेक है। गोपीनाथन के पास करीब दस परसेंट के पास स्टेक है। कपिल वाधवान के पास भी करीब फाइव परसेंट का स्टेक है। तो ये टॉप शेयर होल्डर्स हैं। तो क्या होता है, कई बार टॉप शेयर होल्डर्स मिल जाते हैं और चीजें कहीं ना कहीं गलत दिशा में चली जाती हैं, और यही डिमांड किया जा रहा है यहां पर बैंक यूनियन के द्वारा अल्टीमेटली कि आरबीआई का रोल काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। वो लोग चाहते हैं कि आरबीआई जो है इस पर्टिकुलर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के अंदर यहां पर अपना इंटरवेंशन करे, क्योंकि अगर वो इंटरवीन नहीं करेगा और कल के डेट में कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो इसके जो जिम्मेदार होंगे वो खुद आरबीआई होगी, ऐसा यहां पर एम्प्लॉयज यूनियन के द्वारा बोला गया है। तो अब हमें रुकना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि आखिरकार यहाँ क्या आरबीआई इंटरवीन करती है कि नहीं करती है। वो तो बात की बात है, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा अगर कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, डेवलपमेंट होता है। लेकिन जाने से पहले आपने देखा होगा कि कल किस तरह से Prelims का पेपर आया है आपका, काफ़ी टफ क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे उसमें। और इसी प्रकार से एक क्वेश्चन लेकर आया हूं आपके लिए, क्या आप इसको सॉल्व कर सकते हो? यहां पर चार ऑप्शन मैंने दिए हैं और ये चारों के चारों ऑप्शंस बेसिकली आपका फंक्शंस को दिखाता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो फंक्शन है ये चारों ही फंक्शन है, लेकिन आपको इसमें बताना है कि इसमें सबसे कोर फंक्शन कौन सा है। अब इसमें अगर आपने अच्छे से नहीं पढ़ा होगा, एक्चुअल में जो आरबीआई की वेबसाइट है मैंने वहां से उसको उठाया और यहां पर डाला है। आपको सिंपली बताना है कि कोर फंक्शन कौन सा होगा आरबीआई का। इसका जो राइट आंसर है वो मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, प्लस अगर कोई नहीं है तो आप टेलीग्राम पर भी जाकर देख सकते हो। मैं डेली यहाँ पर एमसीक्यू डालता हूँ स्टोरीज में, आप जाकर वहां से प्ले कर सकते हो। बाकी मेरे इकोनॉमी के कोर्स और बाकी जो डेली यूपीएससी एमसीक्यू कोर्स है वो आपको StudyIQ app पर मिल जाएगा। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.